आज मम्मी वॉशिंग मशीन में कपड़े धुलने जा रही थी तो मैंने सोचा कि मैं भी कपड़े प्रॉपर तरीके से धुलना सीख लेता हूँ, फिर मैं भी मम्मी की मदद कर सकता हूँ। तो सबसे पहले मम्मी ने डिटर्जेंट बॉक्स में लिक्विड डाला, फिर वॉशिंग मशीन को सेट कर दिया और कपड़े कुछ ही देर में वॉशिंग मशीन में धुल गई तो मैंने उन्हें फैला दिया। तो आज मैंने फटाफट से वॉशिंग मशीन में कपड़ा धुलना सीख लिया और मशीन को हर तीन महीने में एक बार साफ़ करना रहता है, क्योंकि मशीन हमारे कपड़े साफ़ करते करते खुद अंदर से गंदी हो जाती है। तो उसके लिए अलग से डिटर्जेंट आता है। तो सबसे पहले हमने डिटर्जेंट को डायरेक्टली वॉशिंग मशीन के अंदर डाला, फिर इको टब क्लीन पे वॉशिंग मशीन को सेट करके ऑन कर दिया। तो पूरे दो घंटे के सफ़ाई के बाद फाइनली वॉशिंग मशीन ने खुद को साफ़ कर लिया और जितना भी कचरा था वो सब ऊपर आ गया, जिसको आप लोग साफ़ साफ़ देख सकते हो। तो कचरा निकालने के लिए वॉशिंग मशीन को एक बार रिंस करना पड़ता है। तो रिंस पे सेट करके पाँच मिनट में वॉशिंग मशीन के अंदर का सारा कचरा बाहर निकल गया। तो आज मारिया के साथ मिलके इको टब क्लीन से वॉशिंग मशीन को क्लीन करके काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। तो कौन अपने बहन भाई के साथ में मिलके न्यू न्यू चीज़ें करता है कमेंट करके बताओ। Thank you bye.